Hello everyone, good evening. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो शाम का टाइम है और मैं यहाँ पे दे रही हूँ अपने फूलों को पानी, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए मैंने फूलों में पानी नहीं डाला है और वैसे आजकल ज़रूरत भी नहीं होती क्योंकि बारिश हो जाती है डेली डेली। तो बहुत दिन हो गए थे, हफ्ते से ज़्यादा, तो सोचा थोड़ा थोड़ा पानी डाल दूँ। और वैसे भी मुझे अपने फूलों से बहुत ज़्यादा प्यार है। मैं बालकनी में जाती हूँ ना तो फूलों को देख के खिले हुए फूल देखो, उनसे अंदर पॉजिटिविटी आती है बहुत अच्छी, तो अच्छे लगते हैं खिले खिले से फूल, तो इसलिए मैं पानी दे के आ गई हूँ। और यहाँ पे आ गए हैं हस्बैंड ऑफिस से, तो अपनी इवनिंग वाली चाय आज हम साथ में इंजॉय करेंगे। बच्चे गए हैं दोनों ट्यूशन और हस्बैंड जी भी ऑफिस से आ चुके हैं, तो अब जल्दी से बना लेते हैं गर्मा गर्म चाय। और चाय के साथ कुछ हल्का फुल्का खाने का मन था, तो यहाँ पे मैंने पापड़ थोड़ा सेक लिए हैं। और वैसे बहुत लोग इनको ऑयल में फ्राई करके भी बनाते हैं, पर मैं फ्राई करके नहीं बनाती, मुझे फ्राई करके बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते क्योंकि पूरा ऑयल ऑयल सा हो जाता है ना, तो मुझे इस तरीके से गैस में पका के ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और हस्बैंड ने कपड़े वगैरह चेंज कर लिए हैं, अब अपनी बैठ के थोड़ा देर हम चाय इंजॉय करेंगे। और हस्बैंड को आप देख सकते हैं आते ही लग गए फ़ोन पे। आजकल कोई ऑफिस जाए घर पे रहे, बस फ़ोन फ़ोन फ़ोन, चौबीस घंटे फ़ोन ही चलाते हैं, चाहे कोई भी हो। तो ये नहीं थोड़ा देर बात बात कर ले, कुछ भी नहीं, बस फ़ोन चलाते रहेंगे। वैसे ऐसा नहीं है, वो बात बात भी करते हैं। तो अभी वो अपने चैनल का कुछ देख रहे थे, उन्होंने परसों एक गाना अपने चैनल पर अपलोड किया हुआ है, तो उसके लिए कुछ देख रहे थे अपने चैनल पे। और चाय वगैरह पीने के बाद मैं आ गई हूँ फिर से किचन में। तो मैं आज बनाऊँगी दाल सब्जी, और कोई मेरे पास ऑप्शन था नहीं, तो मैंने सोचा क्यों ना दाल ही बना दी जाए, क्योंकि बच्चे भी दाल खुश होके खा लेते हैं।
तो दाल ही बनाऊँगी,
बाकी और अभी कुछ भी नहीं बनाऊंगी, सिंपल सी दाल बनाएंगे। तो यहाँ पे बॉईल करते टाइम ही मैंने दाल में सारे मसाले डाल दिए हैं, नमक, मिर्ची, हल्दी वगैरह जो जो मसाले मैं सब्जी में यूज़ करती हूँ। और इसमें टमाटर भी मैंने दो काट के रख दिए हैं, तो ये सारी चीज़ें साथ में बॉईल हो जाएंगी। और बॉईल करके इस तरीके से मसाले को भी अगर हम बॉईल कर देते हैं ना, तो खाली मैं ऊपर से भी छौंक लगाऊंगी, तो ऐसे दाल बहुत अच्छी बनती है। और ये है मलाई, जो कि दूध गर्म करके रखा हुआ था, उसमें मलाई इकट्ठी हो गई है खूब सारी, तो मलाई मैंने अलग हटा दी है। और अब गूंद लेते हैं आटा भी। तो आटा भी मुझे थोड़ा सा ही गूंदना है, क्योंकि आजकल मैं रागी के आटे की रोटियां बनाती हूँ, मतलब रागी और गेहूं की मिक्स बनाती हूँ मैं। जैसे हम आलू का पराठा भर के बनाते हैं ना, उस तरीके से भर के मैं आजकल इसकी रोटियां बनाती हूँ, क्योंकि रागी का आटा बहुत सारा बचा हुआ है, नहीं तो वो ख़राब हो जाएगा। तो हस्बैंड को रागी के आटे की रोटियाँ बहुत ज़्यादा पसंद भी हैं। तो यहाँ पे गेहूं का आटा मैंने गूँथ लिया है और अब मैं गूँथ रही हूँ रागी का आटा, नहीं तो बहुत से लोग सोचेंगे कि आटा इतना काला क्यों है, तो इसलिए बता दिया मैंने। और आटा गूँथ, रागी का आटा गूँथने में वैसे बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, बहुत जल्दी आटा गूँथ के हमारा तैयार हो जाता है।
दाल भी मेरी बॉईल हो चुकी है तो इसमें कुछ ज़्यादा तामझाम मुझे नहीं करना है। यहाँ पे मैंने ऑयल गरम करने के लिए रखा है, बस मैं ऑयल में थोड़ा सा जीरा और लहसुन से इसको छौंकूँगी। और पता नहीं इसमें इतनी आग कैसे लग गई, तेल कुछ ज़्यादा ही गर्म हो गया था शायद। तो इसमें मैंने लहसुन भी काट के रख दिया है और अब हम बस तड़का मेरा लग चुका है दाल में और दाल इस तरीके से बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है। तो चलिए दाल भी बनके तैयार है, अब हम जल्दी से बनाएंगे रोटियां। चाहे सुबह हो या शाम, हम Ladies को बस काम ही काम करना होता है। तो कभी सुबह की तैयारी खाने की, कभी दिन की तैयारी, कभी शाम की तैयारी, इसी में ही पूरा दिन कब निकल जाता है ना, पता ही नहीं चलता। एक हाउसवाइफ की लाइफ बहुत ज़्यादा टफ होती है। वैसे बोलने में तो बहुत आसान लगता है कि कुछ नहीं करते, हाउसवाइफ है, घर पे ही रहते हैं, पर वो एक हाउसवाइफ को ही पता होता है कि घर पे रह के हर चीज़ के हर चीज़ का ध्यान दो, हर चीज़ की जिम्मेदारियों का ध्यान दो, किसी को किसी चीज़ की परेशानी नहीं होनी चाहिए, किसी का कोई काम नहीं रुकना चाहिए, तो उस सब चीज़ों का ध्यान हमें ही रखना होता है। बच्चे ट्यूशन से घर अभी पहुँचे नहीं है तो बस पहले ही खाने की तैयारी पर लग जाओ। तो बिट्टू आ गई है ट्यूशन से, तो चलिए जल्दी जल्दी खाना बनाते हैं। बच्चे ट्यूशन से घर आते हैं ना, तो बस उनको खाने की बहुत जल्दी लगी रहती है कि जल्दी से मम्मा खाना दे दो। तो चलिए यहाँ पे खाना बन गया है मेरा, गरम गरम रोटियाँ बन गई हैं रागी के आटे की और एकदम फुली फुली सी देखिए रोटियाँ कितनी अच्छी बनी है। इन पे लगा देंगे देसी घी जो कि मैंने अपने हाथ से ही निकाला हुआ है। और फिर बच्चों को मैंने खाना खिला भी दिया था, उसके बाद ही मैं बच्चों को पढ़ने बिठाती हूँ, क्योंकि बच्चे जल्दी मेरा खाना खा लेते हैं। साढ़े सात आठ बजे तक बच्चे मेरा खाना खा के निपट जाते हैं। उसके बाद मैं बिठाती हूँ पढ़ने, क्योंकि खाना मुझे जल्दी बनाना होता है। हस्बैंड भी जल्दी खाना खाते हैं, जितनी जल्दी बन जाए सात साढ़े सात हस्बैंड उतनी जल्दी खाना खा लेते हैं। तो मेरा काम पहला इवनिंग में वही होता है कि पहले सबकी पेट पूजा करो, फिर मैं बच्चों को रिलैक्स होकर पढ़ाती हूँ। मैं तो कभी लेट खाती हूँ, कभी भूख लगी हो तो बच्चों उनके साथ ही खा लेती हूँ, पर अभी मैंने खाना नहीं खाया है। पहले बच्चों को थोड़ा देर पढ़ाते हैं, ये चीज़ भी बहुत ज़रूरी है घर के कामों के साथ साथ। और अक्रिस पे अभी ध्यान देने की मुझे थोड़ा ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से उसकी पढ़ाई का काफ़ी नुकसान हुआ, दो तीन साल का गैप हो गया। तो अभी स्कूल गया है तो एकदम से बच्चों पे बहुत ज़्यादा बर्डन आ गया है, तो थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है अक्रिस पे। तो इसको थोड़ा देर मैं बिठाती हूँ, कम से कम एक से दो दो घंटे तो बिठाती ही हूँ, वैसे ट्यूशन भी जाता है। बच्चों को पढ़ाने बिठाया है, साथ साथ में किचन के काम भी देखने हैं। तो किचन तो मेरा नीट एंड क्लीन है, यहाँ पे मैंने भी डिनर कर लिया था और किचन मेरा एकदम साफ़ सुथरा है। दूध मेरा आया था अभी, जो कि मैंने बॉईल करके रख दिया है। हस्बैंड अभी दूध लेके आए, बाहर बारिश हो रही थी तो हस्बैंड लेके आए, मैं तो नहीं गई अभी। और अब ये मॉर्निंग के लिए यहाँ पे मैं घिया काट के रख दूँगी, ताकि सुबह जब मैं उठूँ तो मुझे थोड़ा सा काम कम पड़े, क्योंकि सुबह सुबह ना बहुत ज़्यादा भाग दौड़ मच जाती है नहीं तो। तो इस तरीके से रात को ही आधे काम अपने निपटा लेती हूँ मैं, ताकि सुबह सुबह मुझे ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े जल्दी जल्दी मेरे काम निपट जाए। तो सब्ज़ी काटने के साथ साथ ही मैं यहाँ पे लहसुन भी रात को ही छील के रख देती हूँ, क्योंकि लहसुन छीलने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। और बिना लहसुन के सब्ज़ी खाने का मेरा बिल्कुल मन नहीं करता तो मैं लहसुन खूब सारा डालती हूँ सब्ज़ी में। बाकी वो काम मैंने निपटा लिए हैं, सब्ज़ी धो के फ्रिज में रख दी है, लहसुन भी मैंने छील के कटोरी में रख दिया है ढक के, ताकि सुबह मैं उठूँ तो जल्दी से अपना काम शुरू करूँ कुकिंग का। यहाँ पे बच्चों के दूध का टाइम हो गया है तो बच्चे बहुत ज़्यादा गर्म दूध नहीं पीते हैं, उनके लिए मैंने नॉर्मल सा गर्म कर लिया हल्का सा। बाकी मेरे को तो बहुत ज़्यादा ही गर्म दूध पसंद है मतलब एकदम गर्म गर्म दूध होना चाहिए। तो बस अपने और हस्बैंड के लिए दूध गर्म कर रही हूँ यहाँ पे मैं। तो यहाँ पे डिनर वगैरह करने के बाद बाकी जो भी किचन के काम बचते हैं सारे निपटा दिए मैंने और अब मैं आ गई हूँ सोने। ठंड हो रही है, बाहर हो रही है, अभी भी बारिश तो ठंड हो रही है। यहाँ पर हमने कंबल ले लिया क्योंकि ठंडा लग रहा है और बच्चे भी मेरे साथ लेटे हैं यहाँ पे। कल सैटरडे है, कल वैसे इनका ऑफ़ है तो आराम से उठेंगे। साढ़े दस होने वाले हैं, नहीं तो मैं इनको दस बजे तक सुला देती हूँ क्योंकि सुबह जल्दी स्कूल के लिए उठना भी होता है। तो चलिए फ़िलहाल आज के ब्लॉग को यहीं पे एंड करेंगे। I hope आप सबने आज का वीडियो एंजॉय किया हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मैं आपसे मिलूँगी अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye,
तब तक ले bye bye जय हो लिखना जय हो भारत लिखना। हाँ जय हो भारत। जय हिंद। जय Bharat।
good night.
Good night.